अस्सलाम वालेकुम everyone, this is AMJAD ALI। तो आज हम बात करने जा रहे हैं ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग और मॉडल व्यू कंट्रोलर MVC के अबाउट। जैसे कि बहुत सारे बच्चों के ये क्यूरीज या क्वेश्चन रहते हैं कि सर OOP क्या है, MVC क्या है या प्रोसीजरल ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या है। तो एक्चुअल में हमारे पास ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं या हम जो ये सुन रहे होते हैं कि प्रोसीजरल प्रोग्रामिंग, स्ट्रक्चरल प्रोग्रामिंग, ये चीज़ें हैं क्या? तो हमारे पास एक्चुअल में है क्या कि most of the programming language जो भी आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, वो तकरीबन लैंग्वेजेस किसी न किसी कैटेगरी में डिवाइडेड है, सही। अब फॉर एग्जांपल अगर आप सी की बात करें तो उसको हम जो है स्ट्रक्चरल या आपकी प्रोसीजरल लैंग्वेज कह रहे होते हैं। जैसे आपकी जो है वो आपकी सी प्लस प्लस है तो उसको हम जो है वो पार्शियल ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कहते हैं, जबकि वो आपकी पहली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भी कहलाती है। अब कॉन्सेप्ट अगर देखा जाए कि बहुत सारी लैंग्वेजेस को हम स्ट्रक्चरल कह रहे हैं, बहुत सारी लैंग्वेजेस को हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कह रहे हैं। अच्छा, बहुत सारी लैंग्वेजेस को हम कभी OOP भी कह रहे होते हैं, कभी हम प्रोसीजरल भी कह रहे होते हैं। अच्छा, बहुत सारी लैंग्वेजेस को हम MVC के हिसाब से भी कुछ सपोर्ट की बात कर रहे होते हैं, तो हम कहीं-कहीं जो है कुछ और चीज़ें भी कह रहे होते हैं। अब प्रॉब्लम क्या है, देखें जी, सबसे पहले तो अगर आप किसी भी एक लैंग्वेज को उठा लें और उसके बाद फिर बैठ के सोचें कि क्या वो OOP है, क्या वो MVC को सपोर्ट करती है, क्या वो नहीं करती, तो इन सारे चोंचलों में पड़ने से पहले आप सिर्फ ये सोचो कि आपको बनाना क्या है, सही है, कि किस तरह की एप्लीकेशन आप बनाना चाहते हैं। ठीक हो गया कि आप कंसोल एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं जिसमें कमांड्स वगैरह के हिसाब से काम किया जाएगा। आप जी यू आई बेस्ड कोई एप्लीकेशन लाइक डेस्कटॉप एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं या वेब एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं। सबसे पहले तो आपका एक टारगेट होना चाहिए कि आप किस तरह की एप्लीकेशन बनाने के लिए एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहते हैं। उसके बाद फिर आपको डिसाइड करना है कि फॉर एग्जांपल आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे वेबसाइट्स बनानी है या वेब एप्लीकेशंस बनानी है। चलें जी, आपने सोच लिया कि आपको वेब एप्लीकेशंस बनानी है या वेबसाइट्स बनानी है, तो उस हिसाब से फिर आपको अपने लिए वो अच्छी लैंग्वेज जो वेबसाइट्स बनाने के लिए काम आती है वो आपको चूज कर लेनी है। उसके बाद फिर आपको ये भी देखना है कि आपके कंट्री के अंदर कौन सी एप्लीकेशंस बनाने वाली लैंग्वेज मार्केट में है। फॉर एग्जांपल अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो यहाँ पे जावास्क्रिप्ट और पीएचपी या आपके कुछ सॉफ्टवेयर हाउसेस, वैसे तो ज़्यादा नहीं लेकिन डॉट नेट पे भी अच्छा खासा काम हो रहा है।
तो आपने सबसे पहले ये देखना है कि आपके मार्केट के हिसाब से, आपके इंटरेस्ट के हिसाब से और उसके अलावा जिसमें अच्छे से अच्छा काम हो रहा है according to security, according to performance and all kind of things, के वो आपकी इजी है सीखने में या आपकी सीखने में कॉम्प्लेक्स है। अब हमारे पास सबसे पहले आपने, अब चलें बात कर लेते हैं स्ट्रक्चरल प्रोग्रामिंग या आपकी इन तरह की लैंग्वेजेस की। तो देखें, स्ट्रक्चरल प्रोग्रामिंग हमारी बहुत पुरानी लैंग्वेजेस हैं, सी है या पार्शियल लूप है तो सी प्लस प्लस हो गई, जबकि उनमें भी आज तक काम होता है। आप कोई भी अगर लैंग्वेज आपको बहुत अच्छी आती है तो आप भूखे नहीं मरेंगे। इवन आपको एच टी एम एल एक मार्कअप लैंग्वेज भी आती है तो आपका कहीं ना कहीं से जुगाड़ हो ही जाएगा अकॉर्डिंग टू डिजाइनिंग पर्पस। अब बात ये आती है कि हमारे पास ये OOP और MVC के ये जो सारे मिक्स किए हुए कॉन्सेप्ट्स हैं, इनमें हमें जो है वो किस तरह से चीज़ें परफॉर्म करनी है या क्या लाजमी है सीखना। तो देखें, फॉर एग्जांपल अगर आप पीएचपी पे कोई बैठ के वेबसाइट बनाते हैं तो फिर OOP और MVC लाजमी है? नहीं जी, कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले तो आप एक चीज़ समझ लें कि फॉर एग्जांपल आप पीएचपी पे काम करना चाहते हैं। अब पीएचपी ऐसी लैंग्वेज है जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग तो है, लेकिन आपकी वो विदाउट OOP के भी काम कर लेती है। सही, अगर आप उसको एज अ प्रोसीजर लैंग्वेज भी यूज करना चाहें आप कर सकते हैं। इसी तरह से आपकी पाइथन भी है कि आप उसको OOP के साथ यूज करें या विदाउट OOP के यूज कर लें, वो यूज हो जाती है। इसी तरह से जावास्क्रिप्ट है, जो आपकी आजकल की मार्केट की फेमस टेक्नोलॉजीज हैं, जावास्क्रिप्ट, पाइथन और आपकी ये जैसे पीएचपी है। तो इन तरह की लैंग्वेजेस में दोनों जो है वो आपके समझ लें कि वेज दिए गए हैं कोड करने के, कि आप विथ OOP करें या विदाउट OOP करें, दोनों तरीकों से आपकी वेबसाइट बन सकती है। सही हो गया जी। अब बात करते हैं कि हमारे पास डिफरेंस क्या है कि अगर हम OOP को यूज करके कोई वेबसाइट बनाते हैं पीएचपी, जावास्क्रिप्ट या पाइथन के थ्रू, या विदाउट OOP के बनाते हैं तो क्या होगा। तो देखें जी, आपके पास बात आ जाती है फीचर्स की, या कल को आपने एक वेबसाइट बना ली तो उसकी सिक्योरिटी की, वेबसाइट बनाने के बाद उसकी परफॉर्मेंस की, और वेबसाइट बनाने के बाद जब वो मॉडिफाई होगी तो डेवलपर के लिए उस बनी हुई वेबसाइट में कोड करना कितना इजी रहेगा या कितना कॉम्प्लेक्स रहेगा इन फ्यूचर। तो अगर इन कुछ चीजों को मद्देनजर रखा जाए तो फिर आपको OOP लाजमी यूज करनी चाहिए, क्योंकि सिक्योरिटी के हिसाब से या आपके पास अगर आप देखते हो परफॉर्मेंस के हिसाब से या डेवलपर के लिए कल को इजी चीज रहेगी तो वो हमारी है कि मेंटेनेंस में उसको फायदा रहेगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के हिसाब से आपकी मेंटेनेंस, आपकी सिक्योरिटी, आपकी परफॉर्मेंस और इस तरह की चीजें बहुत अच्छे से हो जाती है। चलें जी, अब बात करते हैं कि अगर आप MVC भी इंक्लूड करना चाहते हैं, यानी प्रोसीजरल में नहीं बनाना चाहते हम, अब डायरेक्ट प्योर OOP में बनाना चाहते हैं, तो आप प्योर OOP में भी बना सकते हैं। सही है। यानी अगर मैं पाइथन, जावास्क्रिप्ट और आपकी पीएचपी की बात करूं तो इन तीनों के अंदर वेबसाइट्स प्रोसीजरल जो हमारी लैंग्वेज है, चाहे वो पाइथन हो, जावास्क्रिप्ट हो या आपकी कौन सी है हमारी पीएचपी है, तो इनमें बन सकती है। इसी तरह से इनके ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के जो प्योर OOP है उसमें भी आप तीनों तरह के एप्लीकेशंस बना सकते हैं। सही हो गया। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि MVC के साथ आपको कोई कोड करके लैंग्वेज बना, सॉरी वेबसाइट बनानी है, तो आप वो भी बना सकते हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है विदाउट एनी फ्रेमवर्क। ऐसा नहीं है कि किसी फ्रेमवर्क के अंदर ही MVC है, नहीं, आप अगर पीएचपी, OOP और MVC तीनों को मर्ज करके एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं, यू कैन क्रिएट. ठीक हो गया जी। यानी पीएचपी के ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के साथ MVC को, मॉडल व्यू कंट्रोलर, ये तीनों आपके एज ए क्लासेस या ऑब्जेक्ट्स बना के हम यूज कर लेते हैं ना, तो इनको आप इंक्लूड कर सकते हैं। यानी पाइथन, पीएचपी या इस तरह की लैंग्वेजेस के अंदर अगर आप चाहें तो प्रोसीजरल में भी वेबसाइट बन सकती है, लेकिन वो लेस सिक्योर, लेस परफॉर्मेंस और आपके मॉडिफिकेशंस के इश्यूज के साथ बनेगी। ठीक है। उसके बाद अगर सिर्फ OOP में बनाना चाहते हैं तो उसमें भी बन सकती है, और सिर्फ OOP और MVC. अब मैं OOP और MVC इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि बेटा आपके पास प्रॉब्लम ये होती है कि MVC एक्चुअल में फॉलो करती है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड को, यानी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लाजमी होनी चाहिए तभी MVC अप्लाई होगी। विदाउट OOP की सपोर्ट के कोई भी लैंग्वेज MVC को सपोर्ट नहीं करती। कॉन्सेप्ट क्लियर? और MVC एक वे है, एक पैटर्न है, इसी तरह जिसी तरह जिस तरह आपके पास OOP है। सही है। ये दोनों पैटर्न क्या करते हैं कि आपके कोड को ऑर्गेनाइज करते हैं बेहतर वे में।
सही कि आपका प्रोजेक्ट जब बन जाए तो उसको अच्छे से ऑर्गेनाइज किया जाए, या आप एज अ टीम काम करना चाहते हैं तो आपकी डुप्लीकेशन ऑफ कोड और ये आपकी मिक्सिंग जो कोड की होती है वो नहीं होगी। और दूसरी बात, इन दोनों पैटर्न्स को यूज करके अगर आप कोई वेबसाइट या आपकी मोबाइल ऐप या डेस्कटॉप ऐप बना देते हैं तो उस तरह की आपकी बनी गई वेबसाइट या आपकी एप्लीकेशन कल को मेंटेन भी बहुत अच्छे से होगी। इवन एज अ टीम अगर आपके डेवलपर बैठ के काम कर रहे हैं किसी सॉफ्टवेयर हाउस के अंदर, तो इन पैटर्न्स को अगर आप यूज करते हैं तो कोड ऑर्गेनाइज अच्छे से होगा, सही, या एट ए टाइम पंद्रह बंदे उस पर काम कर सकते हैं विदाउट एनी रेस्ट्रिक्शन। ठीक हो गया। अब हम बात करते हैं कि आपकी कौन-कौन सी लैंग्वेजेस OOP हैं, कौन-कौन सी आपकी जो है वो MVC को सपोर्ट करती हैं। देखें, OOP और MVC ऐसे हैं कि आपके प्रोटेक्टर मिलते हैं ना मार्केट से मोबाइल के, ये इस तरह से प्रोटेक्टर या ग्लास जो मिलते हैं, ये किसी कंपनी से या किसी कंपनी के लिए स्पेसिफिक नहीं होते, ये डेकोरेशन की चीजें हैं या सिक्योरिटी की चीजें हैं, लाइक प्रोटेक्टर है, तो ये एक्चुअल में ऐसे हैं कि ये इंडिविजुअली है। अगर कोई लैंग्वेज इनको अडॉप्ट करना चाहती है तो ठीक है, ठीक है, वरना इन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ना लैंग्वेज पे फर्क पड़ता है। हाँ, लेकिन लैंग्वेज अगर इनको अडॉप्ट कर लेती है तो उसमें फीचर्स बढ़ जाते हैं। इसी तरह जैसे आप MVC के, सॉरी, अपने मोबाइल पे एक प्रोटेक्टर या आपका कवर लगा देते हो तो वो आपकी प्रोटेक्ट रहती है और इस तरह से आपकी वो काम कर रही होती है। ठीक हो गया जी। अब फॉर एग्जांपल आप कल को किसी फ्रेमवर्क के साथ एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं, चाहे वो आपकी कोई भी एप्लीकेशन हो, आपकी समझ लें कि आपके पास वेबसाइट या वेब एप्लीकेशन बना रहे हैं आप, या आप मोबाइल एप्लीकेशन बना रहे हैं, तो उस फ्रेमवर्क के अंदर मेजॉरिटी आजकल जो आने वाले फ्रेमवर्क हैं वो OOP और MVC को मिला के बनाए गए हैं। जैसे अगर आप लारावेल की बात आप स्प्रिंग की करते हैं, या आपके पास और भी जितने फ्रेमवर्क हैं जैसे जेंगो की बात करते हैं, या हमारे पास कुछ और जितने भी हर लैंग्वेज के लिए जो भी फ्रेमवर्क अवेलेबल हैं, ठीक है, उनके अंदर OOP और MVC की सपोर्ट होती है। ठीक हो गया जी। तो ये एज ए फीचर्स हैं जिनके थ्रू कोड अच्छे से ऑर्गेनाइज होता है, सिक्योरिटी मिलती है, परफॉर्मेंस मिलती है, कल को मेंटेनेंस हमारी अच्छे से हो जाती है। ठीक है जी। तो ये एक OOP और MVC की सपोर्ट आप चाहें तो अडॉप्ट कर लें, अगर आप नहीं चाहते तो उनके अलावा भी वेबसाइट बन सकती है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि लेस सिक्योर, लेस परफॉर्मेंस और आपकी इस तरह की चीज़ें उसमें हो जाती हैं। I hope आपको ये आइडिया क्लियर हो गया होगा। अगर आप चाहते हैं कि इस पे एक और वीडियो बने तो फिर आप मुझे मेंशन कर लीजिएगा ताकि हम इसका सेकंड पार्ट बनाएं और इस पर मज़ीद हम डिस्कस करें कि इसमें किस तरह की लैंग्वेजेस OOP को सपोर्ट करती हैं या नहीं करती। अच्छा, मैं थोड़ा बता देता हूँ कि जो लैंग्वेजेस पहला ही प्रोग्राम लाइक जावा ठीक है, या सी शार्प है, इनमें पहला प्रोग्राम ही OOP से शुरू होता है, ऑब्जेक्ट और क्लास से। इनमें कोई प्रोसीजरल का कॉन्सेप्ट नहीं है। तो इन तरह की लैंग्वेजेस को हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग कहते हैं या प्योर OOP कहते हैं। अब PHP को प्योर OOP नहीं कह सकते, ना पाइथन को कह सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर पहला प्रोग्राम या आपकी जो कोडिंग होती है लाजमी नहीं है कि आप क्लास बनाओ या ऑब्जेक्ट बनाओ, ये विदाउट भी हो सकती है। सही। हाँ, आपकी बाकी लैंग्वेजेस जो हैं वो कुछ स्ट्रक्चरल है, जैसे सी है आपके पास, तो उन तरह की लैंग्वेजेस में OOP का या MVC का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। ठीक, तो ये आपके जो कॉन्सेप्ट है या पैटर्न है, इनको लैंग्वेजेस अगर चाहती हैं तो यूज़ कर लें, या इनके अलावा भी कुछ काम कर लेती हैं। हाँ, कुछ इनके अलावा भी आप समझ लें किसी काम की नहीं है, जैसे जावा है हमारे पास या सी शार्प है, ये इनकी पूरी कोडिंग OOP पे ही होती है। ठीक हो गया। तो इस तरह से हमारा OOP और जो है MVC का कॉन्सेप्ट था।